तो नमस्कार दोस्तों मैं हूँ साही ब्यूटिप चैनल टैकेट विक से आपका हमारे चैनल में स्वागत है जैसा कि आप देख पा रहे हैं कि मेरे पास रेड्मी वाई वन आ चुका है यूँकि इनकी नई सीरीज है सेल्फी सेंट्रिक सीरीज और पहली चीज आपको बताऊं तो बॉक्स अभी काफी अच्छा लग रहा है इन्होंने रेड कलर का कर दिया आज की इस वीडियो में हम इसे अन्बॉक्स करेंगे देखेंगे ये डिवाईस की पहली लुक और 24 गंटे बाद इसके मैं आपको इंप्रेशन भी दूँगा तो चलिए शुरू करते हैं दोस्तों जैसा कि आप अभी देख पा रहे हैं कि इसकी पैकेजिंग कुछ ऐसी लग रही है और पीछे की दरफ आप देख सकते हैं रेड्मी वाई वन इसमें हमें मिलता है 5.5 इंच का अच्छी डिस्पले में आपका टाइम वेस्ट नहीं करता बिसिकली इसका हाई लाइट है 16 मेगा पिक्सल फ्रेंट फेसिंग कैमरा LED फ्लेश के साथ और ये अभी के लिए सिरफ गोल्ड कलर में अवेलेबल है 3GB 32GB वाला स्टोरेज उप्शन है इसमें बहुत सारे चेंजिस ऐसे हैं जो कि मुझे चाहिए थे रेड्मी के स्मार्टफोन में जा MI के स्मार्टफोन में तो ये बेसिकली मेड इन इंडिया है बेसिकली अगर आपको सच बताऊना तो ये असेंबल इन इंडिया है दोस्तों अगर हम डिवाइस को ओपन करें तो पैकजिंग एक्चली वाइट और रेड कलर ये वान प्लस जैसी है जो कि काफी अच्छी लगती है और बोक्स में सबसे पहली चीज है ये रिड्मी वाइवन इसे एक मिनिट के लिए साइड में रखते हैं कुछ पेपर वर्क है जो कि मैं यूजली रेड नहीं करता आप अगर पहली बार एंड्रोड यूज़ कर रहे हैं चार्जर जो बोक्स में आता है और ये जो चार्जर है वो है फाइव वोल्ट टू अम्पीर आप भी देख पा रहे होंगे यहां पर लिखा फाइव वोल्ट टू अम्पीर का एक सिम एक्टर टूला और कुछ नहीं है अभी हम सिर्फ और सिर्फ डिवाइस को देखते हैं तो दोस्तो बेसिकली कुछ ऐसा ये डिवाइस लग रहा है गोल्ड कलर में अभी के लिए सिर्फ अवेलेबल है यह काफी सॉफ्ट गोल्ड है और पहले तो इसके हम यह पैकेजिंग उतार देते हैं दोस्तो एक बात मैं अभी के लिए कहना चाहूंगा कि अभी मैंने डिवाइस को निकाला ही है बोक से यह बहुत ज़दा लाइट वेट फील हो रहा है ओविएसली 5.5 इंच में जो वेट सप्रेड किया गया सिरफ 3000 मिलियंपियर की बैटरी है सिरफ नहीं बोलूँगा ठीक ठाक सी है पर जो वेट डिस्टिबूशन है वो मैं कोँगा बहुत ही अच्छा किया तो हम इसे अभी चलाते हैं इसे स्विच अन करते हैं और दोस्तो इस टाइम में मैं आपको इसका स्पेसिफिकेशन और फिजिकल ओवर्वियू दूंगा दोस्तो सबसे पहले हम इसके फिजिकल ओवर्वियू की बात कर लेते हैं और उपर वाली साइड आपको 13 मेगा पिक्सल का एक कैमरा मिल जाता है जो कि F2.2 अपर्चर के साथ आता है और आपको एक LED फ्लेश मी मिलती है फिंगर्पिंट स्कैनर उसके नीचे है और नीचे कुछ MI की इन्फोमिशन है दोस्तों कहना पड़ेगा कि इसका जो कलर है एक्चली बहुत ही अच्छा है जैसा कि आप ध्यान से अगर देखेंगे तो यह सौफ्ट गोल्ड सा लगता है जो कि बहुत ही अच्छा लग रहा है और यह जो प्लास्टिक बैक है यह मैटल बैक नहीं है नीचे की साइड आपको एक micro USB jack मिल जाएगा इदर वाली साइड पर speaker है इदर वाली साइड पर जस्ट एक microphone है लेफ्ट साइड पर आपको sim slot मिल जाएगा अच्छी बात यह है कि इसमें आप दो sim card के साथ एक micro SD card लगा सकते है उपर वाली साइड आपको 3.5 mm headphone jack पहलो तो thumbs up उसके बाद आपको IR blaster भी मिल जाता है, secondary noise cancellation microphone भी मिल जाता है इस वाली साइड आपको power button volume रोकर मिलता है और इनकी tactile feel काफी अच्छी है front में आपको front facing camera है 16 megapixel का LED flash के साथ और कुछ sensors है, नीचे 5.5 inch का 2.5D curved glass के साथ, Corning Gorilla Glass 3 के production के साथ ये panel मिल जाता है दोस्तों अब बात कर लेते हैं से Redmi Y1 के specification की, हमें मिलता है 5.5 inch का 2.5D curved glass वाला HD IPS display, बड़ी बात ये है कि हमें Corning Gorilla Glass 3 के protection मिलती है Qualcomm का Snapdragon 435 मिलता है, 3 या 4 GB वाल RAM options मिलते है, 32 GB या 64 GB internal storage options के साथ, 13 megapixel का rear camera है, F2.2 aperture वाला front facing camera, 16 megapixel का है F2.0 वाला, इसमें आपको fingerprint IR blaster यासे सभी sensors अवेलेबल मिल जाते है, ये चलता है अभी के लिए MIUI 8.5 पर Android 7.1.2 MIUI 9 काफी जल्दी आ जाएगा इसमें आपको 30-80 mAh की बैटरी मिल जाती है, और बढ़िया बात यह है कि आपको normal slots मिलते हैं, यानि कि आप 2 SIM card के साथ 1 microSD card भी लगा पाएंगे दोस्तों अभी ये device setup हो चुका है और अगर आपको मैं fingerprint की speed दिखाऊं तो अच्छी बहुत fast है जो की अच्छी चीज़ है और display quality आप खूदी देख सकते हैं कि काफी अच्छी लग रही है इस device में तो थोड़े बहुत Microsoft के application आपको pre-install मिल जाते हैं इसमें और उसके बाद ये है आप uninstall कर पाएंगे no doubt पर अगर मैं settings में जाओं जो मैं देखना चाहता हूँ कि क्या इसमें MIUI 9 है तो Android version तो nougat है 7.1.2 अच्छी बात है उसके बाद security patch level 9th month का है MIUI Global 8.5 अपर update आजाएगा और उन 32GB में से आपको 23GB storage यूज करने को मिल जाती है तो ये भी अच्छी बात है यहाँ पर और आपको जो normal MIUI के function है वो सारे यहाँ पर मिलते हैं दिस्प्ले में जाते है एक मिनिट के लिए पता ही था automatic brightness तो हो गई रीडिंग मोर कोंट्रास्ट कलर अच्छा है यहार मुझे डिस्प्ले ची लग रही है और यह प्लास्टिक का फोन है पर आप खुद देखो यह काफी यूनीक लग रहा है यह डिवाइस यूनीक इन दे जड़ा बात करी थी अपने कैमरे की कीस में यह वगरा है तो अभी जो कैमरा है यह वाला मैं कुछ सेंपल शॉर्ट आपको दिखा दूंगा इस कैमरे के शेटर स्पीड अक्चली फास्ट है इसकी तो जैसे ही मैं आपको सेंपल शॉर्ट दिखाऊंगा तो आपको अपने देदूंगा इसे 24 यूज़ करने के बाद में और शॉर्टर स्पीड आप देख सकते हैं कि काफी फास्ट लग रही एस डिवाइस के फ्रेंट फेसिंग कैमरा देखते हैं 16 मेगा पिक्सल का मिला अच्छा लग रहा है यार मुझे यह फ्रेंट फेसिंग कैमरा आप देख स तो दोस्तो अभी मुझे 24 गंटे हो गया जब से इस रेड्मी वाइवन को मैं यूज़ कर रहा हूँ मुझे एक चीज़ कहने पड़ेगी कि इसकी फ्रेंट कैमरा की क्वालिटी है वो अच्छी है अभी तो काफी सारी टेस्टिंग में इस फ्रेंट कैमरा की करूंगा बिल अगर आपको यह लगा तो यार एक बार लाइक जुरूर कर देना और शेयर कर देना अगर आपको लगता है कि मैं अच्छा एफट देता हूं अपनी वीडियो में और यार अगर आप यह डिवैस को क्रीदने चाहते हो वैसे तो मेरे रिवीव के लिए वेट कर लो थोड़ के लिए तो फिर से दिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है इस वीडियो में के वल इतनी था देखते रहने के लिए थन्यवाद अब हम मिलेंगे अगले वीडियो में